भारत ने ऑस्ट्रेलिया से लगातार चौथी टेस्ट सीरीज जीत ली है। चार मुकाबलों की सीरीज का आखिरी मुकाबला ड्रॉ रहा है। ऐसे में सीरीज दो माइनस एक से भारत के नाम रही है। रोहित शर्मा की कप्तानी वाली टीम इंडिया कंगारू से लगातार चार टेस्ट सीरीज जीतने वाली एशिया की पहली टीम बनी है। इतना ही नहीं, भारत ने लगातार छठी बार घर में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी अपने नाम की है। इससे पहले टीम इंडिया को दो हज़ार चार में अपने घर में पराजय झेलनी पड़ी थी। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया ने अपनी दूसरी पारी एक सौ पचहत्तर बटा दो रनों पर घोषित की। फिर नतीजा न निकलता देख दोनों कप्तानों ने एक घंटे पहले ही आपसी सहमति से मैच समाप्ति की घोषणा कर दी। तब मानस लाबुशन तिरसठ और स्टीव स्मिथ दस पर नाबाद लौटे। लाबुशन की यह टेस्ट में पंद्रहवीं और भारत में पहली हाफ सेंचुरी है। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी करते हुए चार सौ अस्सी रनों का मजबूत स्कोर बनाया। जवाब में भारतीय टीम ने पाँच सौ इकहत्तर रन बनाते हुए पहली पारी में इक्यानवे रनों की बढ़त हासिल की। मैच के आखिरी दिन सोमवार को कंगारुओं ने तीन बटा शून्य से अपनी दूसरी पारी को आगे बढ़ाया। मैच के आखिरी दिन भारत की इक्यानवे रनों की बढ़त के जवाब में कंगारुओं ने अपनी दूसरी पारी तीन बटा शून्य रनों से आगे बढ़ाई। टीम ने एक सौ पचहत्तर बटा दो पर पारी घोषित की। चौदह रन पर पहला विकेट गंवाने के बाद ओपनर ट्रेविस हेड और मानस लाबुशन ने पारी को संभाला। मैच के आखिरी दिन भारत की इक्यानवे रनों की बढ़त के जवाब में कंगारुओं ने अपनी दूसरी पारी तीन बटा शून्य रनों से आगे बढ़ाई। टीम ने एक सौ पचहत्तर बटा दो पर पारी घोषित की। चौदह रन पर पहला विकेट गंवाने के बाद ओपनर ट्रेविस हेड और मानस लाबुशन ने पारी को संभाला। दूसरे सेशन में हेड नब्बे रन बनाकर आउट हुए। हेड के आउट होने के बाद मानस लाबुशन ने अर्धशतक जमाया। दूसरी पारी में ऐसे गिरे ऑस्ट्रेलिया के विकेट। पहला, ग्यारहवें ओवर की चौथी बॉल पर अश्विन ने मैथ्यू कुहनेमन को एल बी डब्ल्यू कर दिया। दूसरा, अक्षर पटेल ने ट्रेविस हेड को बोल्ड कर दिया। ऑस्ट्रेलियाई ओपनर ट्रेविस हेड नब्बे रन नर्वस माइनस नब्बे का शिकार हुए। उन्होंने तेरहवां टेस्ट अर्धशतक जमाया। हेड ने लाबुशन के साथ दूसरे विकेट के लिए दो सौ बानवे बॉल पर एक सौ उनतालीस रनों की साझेदारी कर अपनी टीम को शुरुआती झटके से उबारा। टीम ने चौदह रन पर पहला विकेट गंवा दिया था। हालांकि यहां नाइट वॉचमैन के रूप में उतरे मैथ्यू कुहनेमन आउट हुए। अक्षर पटेल ने ट्रेविस हेड को आउट करते ही बड़ी उपलब्धि हासिल कर ली। वे पहले बारह टेस्ट में पाँच सौ रन और पचास विकेट लेने वाले दुनिया के पांचवें खिलाड़ी बने हैं। अक्षर ने हेड को नब्बे रन पर चलता किया। अश्विन ने इस सीरीज में सबसे ज्यादा पच्चीस विकेट लिए हैं। इस सीरीज में दो बार उन्होंने पारी में पांच विकेट भी लिए। चार मैचों की इस टेस्ट सीरीज में ऑस्ट्रेलिया ने पंद्रह बैटर खिलाए और अश्विन ने सभी को एक एक बार आउट किया।
उन्होंने ये कारनामा ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज मैट कुहनेमन का विकेट लेकर किया। आखिरी दिन का पहला सेशन मेहमान टीम के बल्लेबाजों के नाम रहा। हालांकि टीम ने नाइट वॉचमैन मैथ्यू कुहनेमन का विकेट भी गंवाया। चौदह रन पर पहला विकेट गिरने के बाद लगा कि टीम दबाव में आ जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हेड लाबुशन ने सेशन में दूसरा विकेट नहीं गिरने दिया। इस सेशन में सत्तर रन बने। दिन का दूसरा सेशन मिला जुला रहा। चाय से पहले कंगारू बल्लेबाजों ने अठासी रन जोड़े, लेकिन टीम ने ट्रेविस हेड के रूप में बड़ा विकेट गंवाया। मानस लाबुशन ने अर्धशतक जमाया। इस सेशन में महज पंद्रह रन ही बने। फिर दोनों कप्तानों ने रिजल्ट न निकलता देख आपसी सहमति से मैच ड्रॉ की घोषणा कर दी।